एक अच्छा विद्यार्थी कैसे बने, अच्छे विद्यार्थी के कौन-कौन से गुण होते हैं, अच्छे विद्यार्थी का क्या मतलब है, इस पर छोटी सी जानकारी हम प्राप्त करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों, अच्छे विद्यार्थी का मेरे अनुसार मतलब है कि उसका पढ़ाई पूरा होते ही उसके पास रोज़गार के साधन हो और उसको कम से कम यह पछतावा ना हो कि उसने पढ़ाई नहीं किया। बस सेटिस्फिकेशन होना चाहिए कि उसने अपने एकेडमिक टाइम में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर एक और फैक्टर आता है, वो है स्वास्थ्य। हमारा जो ज़िंदगी है वो किससे जुड़ा हुआ है? हमारे स्वास्थ्य से। और जो हमारा फैमिली स्टेटस है, सोशल स्टेटस है, वो किससे जुड़ा हुआ है? हमारे काम से जुड़ा हुआ है। यानी हम काम क्या करें, इसके आधार पर यह डिसाइड होता है कि हमारी समाज में वैल्यू क्या है अधिकतर केसेस में, और हम अपने जीवन से कितना खुश है ये डिसाइड होता है कि हम कितना स्वस्थ हैं। वो चाहे वैचारिक रूप से हो, चाहे शारीरिक रूप से हो। जैसे आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, सब कुछ है, लेकिन आपके पास दोस्तों स्वास्थ्य नहीं है तो आप खुश नहीं रहेंगे। बॉडी की तकलीफ से आप दुखी रहेंगे, आपके दिमाग में कहीं ना कहीं वो खटकेगा। लेकिन आपके पास पैसा नहीं, अच्छा स्वास्थ्य है, फिर फिर भी आप खुश रह सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आपके पास उतना होना चाहिए जिससे कि आप सर्वाइव कर सकें। उसके बाद आगे आप यदि उसको एक्सटेंड करते हैं तो वो आपकी चॉइस है। तो आपके जीवन में मेरे अनुसार फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए स्वास्थ्य। और दोस्तों एक स्वास्थ्य विद्यार्थी है तो मेरे ख्याल से शायद वो अन्य चीज़ें भी कर लेता है, यानी अपना एजुकेशन के बलबूते पर सोशल स्टेटस भी बना लेता है। तो यहाँ पे दोस्तों पहली क्वालिटी तो आती है, मैं आपको बता चुका हूँ कि आपको यह पछतावा नहीं होना चाहिए कि उसने अच्छे से मेहनत नहीं किया। यानी अपना फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देना चाहिए दोस्तों? पढ़ाई को ही देना चाहिए। मेरा जीवन में यही रहा है और आगे भी यही रहेगा। दोस्तों सेकंड प्रायोरिटी आती है आपका स्वास्थ्य यानी हेल्थ। बाकी जो भी चीज़ें हैं वो सब क्या है, इनसे जुड़ी हुई है। आपके पास अच्छा हेल्थ है, अच्छा एजुकेशन है और आप सफल हो जाते हैं तो बाकी सब चीज़ें हैं जो आपको मिल जाती है। जो जीवन के सुख सुविधाएं हैं, जो मूलभूत सुविधाएं हैं, वो सारी मिल जाती है। लेकिन ये ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें आप मार्केट से खरीद नहीं सकते। आप डिग्री खरीद सकते हैं लेकिन नॉलेज नहीं खरीद सकते। आप दवाई खरीद सकते हैं लेकिन स्वास्थ्य नहीं खरीद सकते। यानी ये दो चीज़ें जो है वो हम खुद को बनानी पड़ती है, इसके लिए हमें खुद को इन्वॉल्व होना पड़ता है और उसका ध्यान कब से रखा जाना चाहिए दोस्तों? अपने विद्यार्थी जीवन काल से रखा जाना चाहिए, तभी ये हमें आगे भविष्य में मिलेगी।
अब दोस्तों ठीक है, ये मैंने आपको बात कर ली कि पढ़ाई करो, हेल्थ, लेकिन ये कैसे करें, ये भी एक क्वेश्चन है। तो पढ़ाई में दोस्तों आ जाता है कि आप जिस फील्ड में हैं उससे रिलेटेड आपके पास कौन सी स्किल अभी है जिन्हें आप फ्यूचर में मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको वहाँ से पैसा मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण, आपके पास बहुत ज़्यादा डिग्रियाँ हैं लेकिन स्किल नहीं है, उसको मार्केट में कहीं इन्वेस्ट करने का जगह नहीं है, तो आपका वो डिग्री कोई काम का नहीं। दोस्तों फाइनली मैटर करता है हमारा अर्निंग। ओके, हम जो भी कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं कि फ्यूचर में हमें अच्छा रोज़गार मिले, हम उससे कुछ ना कुछ अर्निंग कर पाएँ अपने जीवन यापन के लिए, और जीवन यापन के लिए पैसा ज़रूरी है। फर्स्ट हो गया स्किल। सेकंड दोस्तों आपका आता है सब्जेक्ट, कि आपको सबसे ज़्यादा किस सब्जेक्ट को महत्व देना चाहिए, तो ये दोस्तों कहीं ना कहीं आपका इस स्किल से ही जुड़ा हुआ है। अब बात कर लेते हैं अपने हेल्थ की। हेल्थ के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? हेल्थ के लिए दोस्तों यहाँ पे पहली तो बात आती है दिनचर्या अच्छी होनी चाहिए। अच्छी दिनचर्या का मतलब क्या है दोस्तों? आप नशे से दूर रहें, समय पे सोए, समय पे उठें, और इसमें आपका आ जाता है यह अध्ययन इत्यादि भी आ जाता है। सेकंड बात आती है आपके स्वास्थ्य में, वो है योगा। मैं देखता हूं कि अधिकतर आजकल विद्यार्थी योगा नहीं कर रहे हैं, यानी वो खुद पे किसी भी प्रकार का स्वास्थ्य को अच्छा रखने के लिए वर्क नहीं कर रहे हैं, तो वो एक बहुत बड़ी गलती साबित होने वाली है आने वाले 10 या 15 साल बाद, जब आपको ब्लड प्रेशर हो जाएगा, बीपी हो जाएगा, होगा दोस्तों, क्योंकि हमारा बॉडी किसके लिए बना है? वर्कआउट करने के लिए बना है। इसको यदि आपको अच्छे से समझना है तो बंदरों को देखें, वो कितना रोजाना उछल कूद करते हैं, या अपने किसानों को देखो देखो वो कितना मेहनत करते हैं, तो उनके दोस्तों ब्लड प्रेशर, ये हार्ट का प्रॉब्लम नहीं आता है। क्योंकि मैं खुद गांव से बिलोंग करता हूं, तो मेरे फैमिली में आज तक किसी की ये दिक्कत नहीं। मेरे जो ग्रैंडफादर है वो अभी सत्तर साल के हो गए हैं, तो उनको इसी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो बहुत हार्ड वर्क करते हैं, आज भी बहुत हार्ड वर्क करते हैं फिजिकली। तो दोस्तों हम फिजिकली हार्ड वर्क करने खेत में तो अब जा नहीं सकते, क्योंकि हम पढ़ाई कर रहे हैं या रह के सिटी में रह के या कोई भी इंस्टीट्यूट में आप जहाँ भी हो, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं दोस्तों, योगा कर सकते हैं। तो आपको योगा करना चाहिए। और दोस्तों यदि इन चीज़ों को मैनेज करके चल गए तो आपको एक अच्छा विद्यार्थी का प्राउड फील होगा। अब देखो आपके जीवन में कौन-कौन सी चीज़ें मैटर नहीं करती। आपका फ्रेंड सर्किल दोस्तों ज़्यादा बड़ा है या छोटा है कोई मैटर नहीं करेगा, क्योंकि कॉलेज ख़त्म होते ही आपके सारे फ्रेंड अपने अपने जगह सेटल होने वाले हैं। अधिकतर केस में यही होता है कि कम ही फ्रेंड ऐसे होते हैं जो कि बाद में आपका जो सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उन चीज़ों को हम क्यों महत्व दो, मैं क्यों महत्व दे जो कि हमारे जीवन का कुछ समय के लिए पार्ट रहने वाले। आपने अच्छा पढ़ाई किया जीवन भर साथ देगा, हेल्थ अच्छा है जीवन भर साथ देगा। उसके अलावा दोस्तों जैसे आपका अभी कॉलेज में ड्रेसिंग कैसा है, या आपके पास अभी कितनी सुख सुविधाएँ हैं, ये मैटर नहीं करता। सपोज करो आप कल यदि बहुत बड़े अधिकारी बन गए तो आपके पास ड्रेसिंग आ जाएगी, सुख सुविधाएँ आ जाएगी, और जितने आपके कॉलेज में फ्रेंड है उससे हो सकता है कि पचास गुना आपको ज़्यादा मिल जाए, गर्लफ्रेंड मिल जाएगा, सब मिल जाएगा, लेकिन ये दो चीज़ें आपको फिर नहीं मिलेगी। इनको खुद को बनाना है। तो अभी से इन चीज़ों को दोस्तों फर्स्ट प्रायोरिटी के रूप में लेके चलें और जीवन में हमेशा प्रायोरिटी दो, अंक दो कि ये इसके द, दस में से इतना अंक है, इसके दस में से इतने अंक हैं, तो आपको दोस्तों कभी जीवन में पछतावा नहीं करना पड़ेगा। आपका जीवन में कितना भी बड़ा से बड़ा, मुश्किल से मुश्किल सिचुएशन क्यों ना आ जाए, लेकिन आपको पछतावा नहीं होगा, क्योंकि आप जो कर रहे हैं वो पहले से डिसाइड करके कर रहे हैं, ऐसे ही आंख मीच के नहीं कर रहे हैं, बस ये है ये मैं कर लूँ ये है, नहीं, उसको आप पहले डिसाइड कर रहे हैं कि मुझे ये करना है। ओके, धन्यवाद दोस्तों, आपने इस वीडियो को देखा। दोस्तों कोई कोई कहीं कोई गलती हुई तो नीचे कमेंट करके बता दें, और ये मैं मेरे खुद के विचार बताए हैं, हो सकता है कि आपके लिए इनमें से कुछ चीज़ों का मतलब अलग निकलें, तो वो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन मेरा ये था कि मैंने मेरे विचार आपको शेयर किए।